एवरीवन, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं चैप्टर वन के एक्सरसाइज 1.5 के क्वेश्चन नंबर थ्री से। लेकिन उससे पहले हमें जानना होगा relation between roots and coefficients. जो Quadratic Equation होता है उसके रूट्स यानी एक्स के वैल्यूज़ और कोएफिशिएंट्स यानी ए बी और सी, इसके बीच में क्या रिलेशन है, क्या ताल्लुक है, इसे पहले हमें जानना होगा। तो जैसा कि हमें पता है कि Quadratic Equation जो होता है उसका स्टैंडर्ड फॉर्म ये होता है, A x square plus b x plus c equals to zero, a not equals to zero. ये Quadratic Equation हो गया। अब अगर if alpha and beta be two roots of the quadratic equation one, इस Quadratic Equation वन का अगर हम मान लेते हैं दो रूट है यानी दो एक्स के वैल्यूज़ है, एक अल्फ़ा है और एक बीटा है, ठीक है, एक अल्फ़ा और एक बीटा है, तो फिर अल्फ़ा और बीटा के साथ ए बी और सी में क्या रिलेशन होगा, इसे ही हम कहते हैं relation between roots and coefficient. तो वो रिलेशन क्या होगा, वो रिलेशन ये है, then तब ये पहला रिलेशन है सम ऑफ टू रूट्स, यानी दो, दोनों रूट का जोड़ या सम, यानी दोनों रूट क्या है, अल्फा और बीटा, इन दोनों को अगर हम जोड़ेंगे, ऐड करेंगे तो वो इक्वल टू होगा minus b by a, minus b by a, minus लिखेंगे, ये बी क्या चीज़ है, एक्स का कोएफिशिएंट है, यानी एक्स के साथ जो इंटू होता है उसे कहते हैं एक्स का कोएफिशिएंट। तो ये होगा माइनस बी ऊपर में बटा नीचे में होगा ए। ए क्या चीज़ है, ए है एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट, यानी एक्स स्क्वायर के साथ इंटू है जो ए है वो हो गया एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट। तो अल्फा प्लस बीटा यानी दोनों रूट को अगर हम जोड़ते हैं तो वो होगा हमारा माइनस बी बाई ए, यानी कोएफिशिएंट ऑफ एक्स ये है बी और नीचे होगा कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, ठीक है, नीचे में ए होगा और एक उसके साथ नेगेटिव साइन होगा, ओके, यहाँ पे एक नेगेटिव साइन होगा। इसी तरह दोनों रूट अल्फा और बीटा को अगर हम इंटू करते हैं तो क्या होगा, तो उसमें है कि product of two roots, product यानी ज़रब, तो दोनों रूट को अगर हम इंटू करते हैं तो वो इक्वल्स टू होगा c by a, c by a, ये लास्ट में जो सी होता है वो बटा नीचे में होगा ये ए, ठीक है, यानी सी क्या चीज़ है, ये लास्ट में जो होता है ये होता है कांस्टेंट टर्म, कांस्टेंट टर्म बटा नीचे में क्या होगा, ए होगा। ए क्या चीज़ है, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट है।
Coefficient of x square. तो इसे आपको अच्छी तरह से याद रखना है, क्योंकि ये अब जो हम क्वेश्चन सॉल्व करने जाएंगे तो वहाँ पे हमें बार बार इन रिलेशन का बार बार इस्तेमाल करना होगा। Sum of roots minus b by a होता है और प्रोडक्ट ऑफ रूट्स यानी दोनों रूट का इंटू करने से वो क्या होता है, सी बाई ए। बिल्कुल आसान है ये, आप याद रखें। अल्फ़ा प्लस बीटा क्या होगा, माइनस लिखना है और ये बी बाई ए कर देना है, ये बी और उसके बाद नीचे में ए लिखना है आपको। और अल्फ़ा बीटा क्या होगा, सी बाई ए, ये लास्ट वाला लिखना है सी बटा नीचे में लिखना है ए। बिल्कुल आसान है। इसके साथ साथ हमें एक और चीज़ याद रखना है, वो क्या चीज़ है, if alpha and beta be two roots of a quadratic equation. मान लीजिए एक Quadratic Equation है और उसका दो रूट अल्फ़ा है और बीटा है, दो रूट है अल्फ़ा है और बीटा है, then the quadratic equation will be, तो वो Quadratic Equation क्या होगा। यानी यहाँ पे जो है मान लीजिए हमें दो रूट बता दिया गया है अल्फ़ा और बीटा, और हमसे ये क्वेश्चन किया जा रहा है कि वो Quadratic Equation क्या होगा। यहाँ पे Quadratic Equation नहीं रहेगा, आपको Quadratic Equation मालूम करना है, ठीक है। तो वो Quadratic Equation का फॉर्मूला ये होगा, क्या होगा, एक्स स्क्वायर माइनस दोनों रूट जो दिया हुआ रहेगा उसको आपको ऐड कर देना है, यानी जोड़ देना है, अल्फ़ा प्लस बीटा ब्रैकेट में रखना है, उसके बाद एक्स इंटू करना है, फिर प्लस अल्फ़ा बीटा, यानी दोनों रूट अल्फ़ा और बीटा को आपको इंटू करके लास्ट में फिर इक्वल्स टू ज़ीरो लिखना है, ठीक है। ये होगा वो Quadratic Equation का फॉर्मूला अगर दो रूट अल्फ़ा और बीटा हमें दिया हुआ है सवाल में और हमसे पूछा गया है कि वो Quadratic Equation आप मालूम करें, तो जस्ट एक्स स्क्वायर फिर माइनस लिखकर दोनों रूट को ऐड कर देंगे, उसके साथ एक्स इंटू करेंगे, फिर प्लस दोनों रूट को इंटू कर देंगे, इक्वल्स टू ज़ीरो लिखेंगे। ओके, तो अब हम स्टार्ट करने वाले हैं एक्सरसाइज 1.5 के क्वेश्चन नंबर 3 से। ये रहा क्वेश्चन नंबर 3, इसमें सवाल है let us form the quadratic equations from two roots given below. इसमें ये कहा गया है कि let us form, हमें बनाना है quadratic equation from two roots given below. नीचे सवाल में दो रूट दिया गया है और हमें Quadratic Equation को मालूम करना है। तो पहला है क्या है, पहला क्वेश्चन में फोर कोमा टू, यहाँ पे दो रूट दिया हुआ है, ठीक है, एक फोर है और एक दूसरा टू है। पहला रूट है हमारा फोर, दूसरा रूट है टू, ठीक है। तो ये पहला जो रूट है ये हो गया हमारा अल्फ़ा और दूसरा जो रूट है वो हो गया हमारा बीटा, ठीक है। तो हमें पता है, ये नोट जो मैंने यहाँ पे लिखा कि अगर दो रूट हमें दिया हुआ अल्फ़ा और बीटा तो Quadratic Equation इस तरह का होगा। तो जस्ट हमें क्या करना है, अल्फ़ा के जगह में फोर पुट करना है और बीटा के जगह में टू पुट कर देना है, तो ये होगा हमारा Quadratic Equation, ठीक है। इसलिए रिक्वायर्ड Quadratic equation will be मतलूबा Quadratic Equation यानी वो Quadratic Equation जो हमें चाहिए वो क्या होगा, एक्स स्क्वायर फिर माइनस साइन, उसके बाद दोनों रूट का आपको ऐड कर देना है, ठीक है। तो पहला रूट है फोर प्लस दूसरा रूट है टू, ये हो गया अल्फ़ा, ये हो गया बीटा, इसके साथ एक्स इंटू करना है, फिर प्लस दोनों रूट का आपको इंटू कर देना है यानी फोर इंटू टू और इक्वल्स टू ज़ीरो। ये हो गया हमारा Quadratic Equation. इसको सिंपलीफाई कर ले आप और एक्स स्क्वायर माइनस चार और दो को जोड़ेंगे छः, सिक्स एक्स फिर प्लस चार दूना आठ इक्वल्स टू ज़ीरो। तो ये हो गया Quadratic Equation, ये हो गया हमारा आंसर। ऐसा शॉर्ट क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। फिर क्वेश्चन नंबर टू में ये दोनों रूट है माइनस फोर और माइनस थ्री, तो यहाँ भी हम इसी तरह से लिखना है हमें। Quadratic Equation क्या होगा, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, आप इस तरह से लिख लीजिएगा। Quadratic Equation होगा एक्स स्क्वायर माइनस, उसके बाद दोनों रूट को आपको ऐड करके लिखना है। तो क्या होगा, यहाँ पे देखिए दोनों माइनस है ना, तो आप यहाँ पे एक बार काम करें, आप यहाँ पे सेकेंड ब्रैकेट यूज़ कर ले, बेहतर होगा। माइनस फोर प्लस फिर माइनस थ्री, उसके बाद इसके साथ एक्स इंटू होगा, फिर प्लस, उसके बाद दोनों रूट को इंटू करेंगे, ठीक है, ये दोनों को इंटू करके लिखेंगे। तो चूँकि ये नेगेटिव नंबर है इसलिए आप ब्रैकेट यूज़ करें, ठीक है, इन दोनों को इंटू करके लिखना है, बिल्कुल आसान है। यहाँ पे दोनों को ऐड करके लिखना, लास्ट में दोनों को इंटू करके लिखना है। तो ये क्या होगा हमारा, और एक्स स्क्वायर माइनस, यहाँ पे देख लिया आप कितना होगा, माइनस फोर और ये माइनस फोर और ये प्लस माइनस माइनस थ्री हो जाएगा, एक्स फिर प्लस इन दोनों का आप इंटू कर ले कितना होगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, चार तिया बारह हो जाएगा, इक्वल्स टू ज़ीरो। और एक्स स्क्वायर ये कितना होगा, माइनस फोर और ये माइनस थ्री, दोनों माइनस है, माइनस सेवन हो जाएगा, ऐड हो जाएगा, माइनस सेवन होगा, और माइनस सेवन इस माइनस से जब इंटू होगा तो क्या होगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, plus seven x plus twelve equals to zero. ये हो गया आंसर। फिर क्वेश्चन नंबर थ्री में है, दोनों रूट है माइनस फोर और थ्री है, तो यहाँ पर भी Quadratic Equation क्या होगा, इसी तरह से एक्स स्क्वायर माइनस, इसके बाद इन दोनों को ऐड करके लिखें आप। जब भी एक माइनस और एक प्लस है तो आप ये ब्रैकेट यूज़ कर ले, सेकेंड ब्रैकेट, तो बेहतर होगा।
चाहे तो आप फर्स्ट ब्रैकेट में भी कर सकते हैं, अगर लिखना चाहे तो। फर्स्ट ब्रैकेट में अगर लिखेंगे तो पहले माइनस वाला नंबर लिख लें, माइनस फोर प्लस उसके बाद थ्री ऐड कर लें, इसके साथ एक्स इंटू होगा, फिर प्लस लास्ट में इन दोनों को इंटू करके लिखेंगे, minus four into three equals to zero और एक्स स्क्वायर माइनस ये कितना होगा ब्रैकेट में, माइनस फोर है प्लस थ्री है, माइनस है और प्लस है इसलिए घटाव होगा, चार से तीन गया एक, माइनस बढ़ा इसलिए माइनस साइन होगा, इसके साथ एक्स इंटू होगा, फिर प्लस यहाँ पे देखो ये दोनों तो इंटू करेंगे, उसके साथ ये माइनस इस प्लस इंटू होगा, प्लस माइनस माइनस चार तिया बारह इक्वल्स टू ज़ीरो और एक्स स्क्वायर, ये दोनों माइनस इंटू हो जाएगा, minus minus plus one x है तो वन लिखने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ एक्स, फिर माइनस बारह इक्वल्स टू ज़ीरो, ये हो गया आंसर। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर है फाइव कोमा माइनस थ्री, तो ये आप खुद से ट्राई करें, बिल्कुल आसान इसी तरीक़ा से बन जाएगा। आप पहले एक काम करें कि पहले पॉजिटिव वाला नंबर जो है, पहले नेगेटिव माइनस थ्री को लिख लें और उसके बाद फाइव को लिख लें, तो भी ये इजीली बन जाएगा। ओके, इसके बाद आप देखिए क्वेश्चन नंबर फोर, इसमें कहा गया है find m for which the two roots of the quadratic equation four x square plus four into three m minus one x plus m plus seven equals to zero are reciprocal to each other. इसमें कहा गया है कि m को, m के वैल्यू को मालूम करना है जिसके लिए इस Quadratic Equation का जो टू रूट्स है, दोनों रूट है, वो एक दूसरे का रेसिप्रोकल होगा, reciprocal, reciprocal to each other. तो ये क्या होगा, हमें m का वैल्यू निकालना है यहाँ से, और दोनों रूट क्या होगा, रेसिप्रोकल होगा एक दूसरे का। तो रेसिप्रोकल क्या होता है ये भी मैं आपको बता दूं। तो पहले मैं इक्वेशन को लिखता हूँ। ओके, ये रहा इक्वेशन। इसके बाद सबसे पहले तो हम इसको Quadratic Equation के स्टैंडर्ड फॉर्म से कंपेयर कर लें और वहाँ से एबीसी के वैल्यू को हम पहले फाइंड आउट कर लेंगे, मालूम कर लेंगे। ठीक है, तो कंपेयर करें पहले, comparing with a x square plus b x plus c equals to zero, we get, compare करने से हमें ए के जगह में कितना है यहाँ पे फोर, ए इक्वल्स टू फोर मिला, बी इक्वल्स टू कितना होगा, एक्स के साथ जो इंटू होता है वो बी होता है, plus four into four into three m minus one, यहाँ प्लस साइन है इसलिए प्लस लिखने की ज़रूरत नहीं। और सी इक्वल्स टू कितना होगा, ये लास्ट में प्लस जो है ये सी होता है, तो ये सी कितना होगा प्लस एम प्लस सेवन। ठीक है, ए बी सी हमें मिल गई, मिल चुका है। इसके बाद वो कहा गया है कि दोनों रूट जो है वो एक दूसरे का रेसिप्रोकल होगा। तो हम ये क्या करेंगे, रेसिप्रोकल मतलब क्या होता है, जैसे एक नंबर टू है तो इसका रेसिप्रोकल क्या होता है, वो होता है वन बाई टू, ठीक है। इसी तरह मान लीजिए एक नंबर थ्री है तो इसका रेसिप्रोकल होगा वन बाई थ्री। एक नंबर एक्स है, इसका रेसिप्रोकल क्या होगा, one by x. One by x मैंने इसका ठीक उल्टा होता है, वन बाई करके उल्टा करना होता है। तो इसी तरह दोनों रूट एक दूसरे का रेसिप्रोकल है तो हम क्या करेंगे, दोनों रूट को हम मान ले सकते हैं, इस तरह से मान लेंगे हम। लेट एक रूट हम अल्फ़ा मान लेते हैं, लेट अल्फ़ा, एक रूट अल्फ़ा मानेंगे तो दूसरा रूट क्या होगा, इसका रेसिप्रोकल होगा तो वो हो जाएगा वन बाई अल्फ़ा। तो इन दोनों को हम रूट मान लेंगे, let alpha comma one by alpha be two roots of the quadratic equation one. इसका दोनों रूट हम क्या मान लिए, एक अल्फा एक वन बाई अल्फा, ये दोनों एक दूसरे का रेसिप्रोकल हो गया, ठीक है। तो अब हमें m का वैल्यू को निकालना है। तो देखिए अभी जो हमने सीखा था relation between roots and coefficients, यानी दोनों रूट के बीच में क्या रिलेशन होता है, तो हमें पता है दोनों रूट को ऐड करने से होता है माइनस बी बाई ए, और दोनों रूट को इंटू करने से क्या होता है, सी बाई ए होता है, ठीक है ना। तो दोनों रूट ये है, अल्फा के जगह में अल्फा है, बीटा के जगह में वन बाई अल्फा है, तो दोनों रूट का इंटू क्या होता है हमें पता है, इसलिए अल्फा इंटू बीटा, बीटा के जगह में वन बाई अल्फा हो गया, ठीक है। अल्फा इंटू बीटा, दोनों रूट को इंटू करने से क्या होता है, सी बाई ए होता है, सी बाई ए होता है। बस यहीं से हमें एम का वैल्यू मिल जाएगा बिल्कुल आसानी से। किस तरह से देखें, और ये अल्फ़ा यहाँ पे इंटू है तो ये एक दूसरे से ये कैंसिल हो जाएगा, कट जाएगा। तो यहाँ पे कितना आ गया, वन हो गया, इक्वल्स टू यहाँ सी के जगह में वैल्यू पुट कर दे एम प्लस सेवन बटा नीचे ए है, ए के जगह में क्या पुट कर दे फोर, ठीक है। तो एक इक्वेशन आ गया, इसको हम तिरछा ज़रब कर लेंगे, फोर इधर तिरछा ज़रब हो जाएगा, फोर वन से इंटू होगा four equals to m plus seven, और इसको घुमा के लिख सकते हैं हम, इसको इधर इसको इधर करके लिख दें, है ना, m plus seven equals to four, ऐसा कर सकते हैं। चार अगर इसके बराबर है तो ये वाला इसके बराबर होगा, इसको घुमा के हम लिख सकते हैं इस तरह से टू, ठीक है। यहाँ से फिर m को हम लिखेंगे, m equals to क्या होगा, फोर प्लस सेवन को राइट साइड में कर दे तो माइनस सेवन होगा, और m equals to plus four है माइनस सेवन है क्या होगा, घटा घटेगा, सात से चार घटा तीन, सात बड़ा इसलिए माइनस साइन, ये हो गया m का वैल्यू, ठीक है, m m equals to minus three answer. के बाद स्टूडेंट्स अब देखिए question number five, if two roots of the quadratic equation b minus c into x square plus c minus a x plus a minus b equals to zero are equal, Then let us prove that two b equals to a plus c. यहाँ पे ये कहा गया है कि ये Quadratic Equation है, इसका दोनों रूट इक्वल है, दोनों रूट इक्वल है, तो फिर वहाँ से हमें प्रूव करना होगा, ये साबित करना होगा कि two b equals to a plus c है। यहाँ से हमें दिखाना पड़ेगा कि two b equals to a plus c है। तो यहाँ पे देखिए स्टूडेंट कि यहाँ पे जो क्वेश्चन में कहा गया है कि दोनों रूट इक्वल है, तो दोनों रूट इक्वल कब होता है? हमें पता है जब b square minus four a c या डिस्क्रिमिनेंट ज़ीरो होता है तब दोनों रूट इक्वल होता है। तो यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं, इसका डिस्क्रिमिनेंट ज़ीरो है, और फिर वहाँ से हम इस चीज़ को प्रूव करेंगे। प्रूव that, short में मैंने पीटी लिखा, प्रूव that को ये हमें दिखाना है, ठीक है। तो चूँकि इसका बोला गया है कि दोनों रूट इसका इक्वल है, चूँकि टू रूट्स आर इक्वल, इसलिए डिस्क्रिमिनेंट क्या होगा, ज़ीरो होगा, डिस्क्रिमिनेंट इक्वल्स टू ज़ीरो होगा। तो डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू क्या होता है, और यहाँ से डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू क्या होता है, बी स्क्वायर है ना। तो बी मतलब क्या होता है, एक्स के साथ जो इंटू होता है वो होता है बी स्क्वायर। मैं डायरेक्ट अब लिखने जा रहा हूँ, एक्स के साथ क्या इंटू है, प्लस सी माइनस ए, ये हो गया हमारा बी, ठीक है। तो ये हो जाएगा बी स्क्वायर यानी सी माइनस ए, ये हो गया b, b square minus four into a, a का मतलब क्या हो गया, एक्स स्क्वायर के साथ जो इंटू है ये हो गया ए, एक्स स्क्वायर के साथ इंटू है बी माइनस सी, ये हो गया ए, तो फोर इंटू ए यानी b minus c, four a उसके बाद सी होता है, सी मतलब क्या होता है, ये लास्ट में जो कांस्टेंट टर्म होता है वो क्या है, प्लस ए माइनस बी। तो प्लस लिखना नहीं है, क्या है, ए का मतलब हो गया a minus b equals to zero. ये हो गया discriminant b square minus four a c equals to zero. यहाँ से हमें ये प्रूव करके दिखाना पड़ेगा, ओके। तो हम यहाँ पे देखिए किस तरह से बनाएंगे। सी माइनस ए का होल स्क्वायर यहाँ पे हम थोड़ा चेंज करने वाले हैं। सी माइनस ए का होल स्क्वायर है, इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं, ए माइनस सी का होल स्क्वायर। अब आप कहेंगे ये कैसे हुआ, तो याद रखें अगर नेगेटिव ऐसा रहता है सी माइनस ए उसका होल स्क्वायर रहता है तो आप इसको आगे पीछे कर सकते हैं। ये आगे पीछे क्यों हुआ इस तरह, एक अगर हम यहाँ से माइनस कॉमन लेंगे, एक माइनस कॉमन लेंगे तो ये बन जाएगा प्लस और ये प्लस बन जाएगा माइनस, ठीक है। और वो माइनस जब कॉमन लिए तो वो उसका भी स्क्वायर होगा, तो माइनस का स्क्वायर क्या होता है, प्लस होता है, इसीलिए हम इस तरह लिख सकते हैं, ठीक है। सी माइनस ए का होल स्क्वायर है तो आप उसको ए माइनस सी का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। फिर माइनस फोर इंटू इसी तरह लिखेंगे b minus c into a minus b equals to zero, okay. इसके बाद अब हम ए माइनस सी को थोड़ा चेंज करके लिखने वाले, किस तरह से सेकेंड ब्रैकेट में लिखेंगे। इसको हम इस तरह लिख रहे हैं, a minus b plus b minus c इसका होल स्क्वायर, ठीक है। अब आप बोलेंगे इसको हम चेंज करके इस तरह कैसे लिखें। देखें इसमें मैंने दो ऐड किया है, देखें माइनस बी यहाँ पर मैंने लिखा है, फिर प्लस बी लिखा है यहाँ पे, तो माइनस बी और प्लस बी क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, कट जाएगा, तो क्या बचेगा, ए और माइनस सी बचेगा जो यहाँ पे है। तो मैंने सिर्फ क्या किया कि माइनस बी और प्लस बी को एक्स्ट्रा मैंने लिख दिया, लेकिन ये कट के ज़ीरो हो जाएगा तो बचेगा ए माइनस सी। मैंने उस चीज़ को मैंने चेंज करके थोड़ा बड़ा करके लिखा है, ठीक है। इसका इसलिए मैंने लिखा क्योंकि इसका आगे इस्तेमाल होने वाला। फिर माइनस फोर, ये दोनों इंटू है तो इसको आप आगे पीछे थोड़ा लिख ले, इसको पहले इसको बाद में लिख ले। इंटू में हम आगे पीछे लिख सकते हैं, इंटू में आगे पीछे लिख सकते हैं। जैसे तीन दूना छः होता है तो दो तिया छः होता है, तीन या दो को आगे पीछे करेंगे आंसर छः ही होगा, इसी तरह से, ठीक है। ऐसा मैंने क्यों किया, यहाँ पे देखिए एक फार्मूला आ जाएगा। इस चीज़ को आप ए समझ लें पूरा को, ए माइनस बी को आप ए समझ लें, और इसको आप बी समझ लें, इस पूरा को बी माइनस सी को बी समझ लें, ठीक है। तो ये हो गया ए प्लस बी का होल स्क्वायर, फिर माइनस फोर, इसका मतलब ए, फोर ए और इसका मतलब b, four a b, a plus b का whole square minus four a b. Formula इसका क्या होता है, ए प्लस बी का whole square minus four a b. इसका फॉर्मूला ये है कि ये होता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो जाता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो यहाँ से भी क्या होगा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर ये बन जाएगा, ये टोटल चीज़ ये होगा, ये हो गया ए माइनस हो जाएगा और बी मतलब ये बी माइनस सी इस पूरा का whole square equals to zero, okay. यहाँ पे जस्ट माइनस साइन होगा। इसके बाद यहाँ पे देखिए इस टोटल का whole square equal to zero है, तो ये अंदर वाला भी ये ज़ीरो होगा, ठीक है। A minus b minus b minus c equals to zero. कि किसी भी स्क्वायर का अगर कोई भी होल स्क्वायर अगर ज़ीरो होता है तो अंदर वाला टर्म भी ज़ीरो होता है। जैसे अगर x square equals to zero हो, यहाँ से हम कह सकते हैं एक्स इक्वल टू ये भी ज़ीरो होगा, ठीक है। तो इसका होल स्क्वायर ज़ीरो है तो ये वाला भी ज़ीरो होगा। फिर यहाँ से ब्रैकेट को खोल दें, a minus b minus b minus minus ये plus c equals to zero होगा। और यहाँ पे देखिए कितना हो रहा है, a minus b minus b क्या हो जाएगा, minus two b plus c equals to zero. और माइनस टू बी को राइट साइड में कर दें, a plus c minus two b right side में होगा तो प्लस हो जाएगा। ये हो गया। इसी तो इसी को हमें प्रूव करके दिखाना था। इसको आप इस तरह से लिख ले, इसको पहले इसको बाद में लिख ले, two b equals to a plus c, proved.
आप चाहे तो इसे किसी दूसरे तरीक़ा से भी बना सकते हैं।